नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
त्योहारों को देखते हुए केंद्र ने राज्य सरकारों के लिए जारी की कोविड एडवाइजरी। इस फेस्टिवल सीजन में कोरोना को लेकर चिंता व्यक्त करते हुए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के लिए एक एडवाइजरी जारी की है। बता दें, एडवाइजरी में केंद्र ने सभी राज्य सरकारों से कोरोना के दिशा निर्देश का सख्ती से पालन करवाने, अनावश्यक यात्रा को रोकने, ऑनलाइन शॉपिंग को प्रमोट करने के लिए कहा है ताकि कुछ अन्य देशों की तरह देश में कोरोना के केस न बढ़े। बता दें, ऑनलाइन शॉपिंग को प्रमोट करें और अनावश्यक यात्रा पर लगाम लगाएं। त्यौहार मनाते समय कोरोना के दिशा निर्देश का कड़ाई से पालन हो। ऐसे कंटेनमेंट जोन और जिले जहां कोरोना के केस पाँच प्रतिशत से ज़्यादा हैं, वहां लोगों की भीड़ इकट्ठा न हो। राज्य सरकार इसको लेकर पर्याप्त रूप से अग्रिम निर्देश जारी करे। रांची में कोरोना ब्लास्ट, पचपन यात्री निकले कोरोना पॉजिटिव। झारखंड में कोरोना का खतरा पूरी तरह टला नहीं है। एक बार फिर झारखंड की राजधानी रांची में कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें, शनिवार को पचपन यात्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। सभी यात्री तपस्विनी एक्सप्रेस और राउरकेला पैसेंजर से हटिया स्टेशन पर उतरे थे। इस दौरान जांच की गई तो 1508 यात्री में पचपन यात्री कोरोना संक्रमित पाए गए। बता दें, तपस्विनी एक्सप्रेस और राउरकेला पैसेंजर के यात्री शनिवार को झारखंड की राजधानी रांची के हटिया रेलवे स्टेशन पर उतरे। रांची के छठ घाटों की सफाई के लिए शहर को चार जोन में बांटा गया। नगर निगम द्वारा छठ घाटों की सफाई के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, रांची नगर निगम ने शहर को चार जोन में बांटा है। वहीं तिरपन छठ घाटों पर मल्टीपर्पज सुपरवाइजर और जोनल सुपरवाइजर की तैनात की गई है। सफाई की मॉनिटरिंग के लिए सभी सिटी मैनेजर को जिम्मेवारी दी गई है। बता दें, नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने आठ नवंबर तक सभी छठ घाटों को तैयार करने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी छठ घाट की सफाई के साथ आसपास की सफाई करने को कहा है। घास की कटाई और नालियों की सफाई करने को कहा गया है। तालाब के चारों ओर ब्लीचिंग पाउडर और चूना का छिड़काव करने को कहा गया है। अयोध्या के श्री राम मंदिर में झारखंड की खदानों से उत्पादित तांबे का होगा उपयोग। अयोध्या में बनने वाले भव्य राम मंदिर में सिंहभूम ताम्रपट्टी की खदानों से उत्पादित तांबे का उपयोग होगा। बता दें, राम मंदिर निर्माण की तकनीकी देखरेख करने वाली एल एन डी की टीम शुक्रवार को आईसीसी के दौरे पर आई थी और तांबे का सैंपल लेकर गई है। बता दें, राम मंदिर की दीवारों में करीब चौंतीस टन तांबा लगने की योजना है। सिंहभूम ताम्रपट्टी ने भारतीय ताम्र उद्योग की जननी के रूप में अपनी पहचान बनाई है।
गुमला सदर अस्पताल के सभी बेड फुल। झारखंड के गुमला सदर अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ने से अस्पताल के सभी बेड भरे हुए हैं, जिसके कारण नए मरीजों को भर्ती करने में अस्पताल प्रबंधन को परेशानी हो रही है। बता दें, अस्पताल में बुखार, सर्दी, खांसी, पेट दर्द, उल्टी व एक्सीडेंट के मरीजों की संख्या काफ़ी है। एक्सीडेंट में घायल मरीज ऑपरेशन होने के बाद बेड में लगभग एक माह से अधिक समय से हैं, जिसके कारण अस्पताल प्रबंधन को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यह बताते चले कि गुमला में सौ सैया वाला अस्पताल है, लेकिन आदिवासी बहुल जिला होने के कारण यहाँ सुदूरवर्ती क्षेत्र से आने वाले मरीजों की संख्या काफ़ी अधिक है। भारत न्यूजीलैंड मैच को लेकर रांची में जेएससीए स्टेडियम में एनएसजी व झारखंड एटीएस ने किया पूर्वाभ्यास। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी और झारखंड एटीएस ने शनिवार को रांची के जेएससीए स्टेडियम में पूर्वाभ्यास किया। एनएसजी के साथ मिलकर झारखंड एटीएस ने जेएससीए स्टेडियम में एक साथ पूर्वाभ्यास किया। आतंकी घटना होने की स्थिति में कैसे निपटे, इसे लेकर अभ्यास कर जानकारी ली। दरअसल 19 नवंबर को रांची के जेएससीए स्टेडियम में भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी मैच होना है। इसके आयोजन को लेकर जेएससीए स्टेडियम में एनएसजी व झारखंड एटीएस ने पूर्वाभ्यास किया है। एक जनवरी 2021 तक सूचीबद्ध मतदाता ही पंचायत चुनाव में दे सकेंगे वोट। झारखंड पंचायत चुनाव में राज्य के वैसे नागरिक ही वोट दे सकेंगे जिनका नाम पहली जनवरी 2021 तक मतदाता सूची में शामिल हो चुका है। बता दें, विभिन्न जिलों में पंचायत चुनाव के लिए तैयार मतदाता सूची में ऐसे ही मतदाताओं के नाम शामिल किए गए हैं जिनका नाम भारत निर्वाचन आयोग द्वारा पहली जनवरी तक मतदाता सूची में शामिल कर दिए गए थे। बताते चले कि पंचायत चुनाव के लिए एक जनवरी 2021 को आहर्ता तिथि मानते हुए मतदाता सूची तैयार की गई है। झारखंड में कोरोना से निपटने पर खर्च होंगे छः सौ अड़तीस पॉइंट नौ जीरो करोड़। कोरोना वायरस से निपटने के लिए झारखंड में जांच सुविधाएं बढ़ाने से लेकर अस्पतालों में संरचनात्मक विकास की तैयारी है। चालू वित्त वर्ष में इस पर छः सौ अड़तीस पॉइंट नौ जीरो करोड़ रुपए खर्च होंगे। बता दें, केंद्र ने Covid emergency response and health system preparedness के दूसरे चरण के तहत इसकी मंजूरी प्रदान की है। इनमें 60 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देगी, जबकि 40 प्रतिशत का अंशदान राज्य सरकार को वहन करना होगा। बता दें, केंद्र की स्वीकृति के बाद राज्य सरकार के विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली योजना प्राधिकार समिति ने भी इस पर अपनी स्वीकृति दे दी है। हजारीबाग के 10 कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में फर्जी बहाली। झारखंड के शिक्षा सचिव की वर्चुअल समीक्षा बैठक में हजारीबाग जिले के 10 कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में 50 की जगह छियासी शिक्षकों की बहाली का मामला उजागर हुआ है। बता दें, इन सभी शिक्षकों को विद्यालय प्रबंधन समिति ने नियमों को ताक पर रखकर बहाल कर दिया है।
अब मामला पकड़ में आने के बाद विद्यालय प्रबंधन समिति के पसीने छूट रहे हैं। इधर शिक्षा सचिव ने गलत तरीके से बहाल सभी शिक्षकों को हटाने का आदेश जारी किया है। उन्होंने इसे वित्तीय अनियमितता भी करार दिया है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ तिरासी है। भारत में सोलह हज़ार पैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छियासठ हज़ार चार सौ चौंतीस है। झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव रांची में उनतीस और तीस अक्टूबर को। झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव उनतीस और तीस अक्टूबर को रांची में आयोजित किया जाएगा। बता दें, पिछले चार वर्षों से लगातार आयोजित हो रहा यह महोत्सव रेडियो खांची, पत्रकारिता व जनसंचार विभाग, रांची विश्वविद्यालय एवं केंद्रीय विश्वविद्यालय झारखंड के संयुक्त तत्वावधान में इस बार आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। आयोजन समिति के अध्यक्ष ऋषि प्रकाश मिश्रा ने शनिवार को प्रेस वार्ता में बताया कि आड्रे हाउस में उनतीस और तीस अक्टूबर को चौबीस देशों से प्राप्त प्रविष्टियों की एक सौ बावन फिल्मों में से ज्यूरी कमेटी द्वारा चुनी गई पचहत्तर फिल्मों का निःशुल्क प्रदर्शन किया जाएगा। तीस मजदूरों से भरा ट्रक पेड़ से टकराया। पलामू जिले के सतबरवा थाना क्षेत्र के मेदिनीनगर रांची एनएच उनचालीस मुख्य मार्ग पर पिपरा मरघटिया के निकट शनिवार को अनियंत्रित ट्रक पेड़ से टकरा गया। इसमें एक मजदूर की मौत हो गई है। बता दें, ट्रक पर सवार दो दर्जन मजदूर घायल हो गए हैं। सभी घायलों को तत्काल नवजीवन अस्पताल तुमेगाड़ा में भर्ती कराया गया है। यहां से गंभीर अवस्था को देखते हुए दस लोगों को रांची रेफर किया गया है। इनमें रांची जाने के क्रम में शनिचरा उरांव नामक मजदूर की मौत हो गई है। रांची के पंद्रह चौक चौराहों का होगा सुंदरीकरण। रांची नगर निगम राजधानी की सूरत बदलने की कवायद में जुट गया है। इसके लिए रांची के पंद्रह चौक चौराहों का सुंदरीकरण किया जाएगा। सुंदरीकरण की इस योजना में प्राइवेट कंपनियां हिस्सा लेगी। बता दें, इसके लिए टेंडर निकाल दिया गया है। जो कंपनी टेंडर में हिस्सा लेगी उसे प्रत्येक चौक के सुंदरीकरण का प्रेजेंटेशन रांची नगर निगम कार्यालय में देना होगा। भारत में प्रतिदिन हो रहा अड़तीस किलोमीटर सड़क निर्माण। द इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग के झारखंड स्टेट चैम्बर द्वारा आयोजित सिविल इंजीनियरिंग के दो दिवसीय छत्तीसवें राष्ट्रीय कन्वेंशन सह कॉन्फ्रेंस के उद्घाटन समारोह में केंद्रीय सड़क एवं राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अभियंताओं के योगदान की सराहना करते हुए कहा कि आज इंजीनियर्स के उल्लेखनीय योगदान के कारण ही भारत में प्रतिदिन अड़तीस किलोमीटर सड़क का निर्माण हो रहा है, जो एक विश्व रिकॉर्ड है। बता दें, शनिवार को राजधानी रांची स्थित होटल ग्रीन होराइजन में ऑनलाइन आयोजित समारोह के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास को लेकर कृत संकल्प है।
स्वाभिमान के साथ आगे बढ़ना चाहता है आदिवासी समाज। जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि आदिवासी समाज स्वाभिमान के साथ आगे बढ़ना चाहता है और यही वजह है कि भाजपा के प्रति जनजातीय समाज का भरोसा बढ़ रहा है। हमें इस भरोसे को बनाए रखना होगा। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा की दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्य समिति बैठक के उद्घाटन सत्र में अर्जुन मुंडा ने आदिवासी हितों को लेकर सरकार के संकल्प को पार्टी कार्यकर्ताओं से साझा किया। उन्होंने स्पष्ट किया कि जनजातीय समाज को राजनीतिक हथियार नहीं बनने देंगे। वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट दिखाइए और जूनियर महिला हॉकी देखने के लिए निःशुल्क एंट्री पाइए। ग्यारहवीं जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के मैच का अब दर्शक स्टेडियम में निःशुल्क लुत्फ उठा रहे हैं। बता दें, शनिवार से आम दर्शकों के लिए भी टिकट की व्यवस्था कर दी गई है। प्रतिदिन 600 टिकट का वितरण किया जा रहा है। एक टिकट पर दर्शक दो मैच का आनंद उठा पाएंगे। बता दें, सिमडेगा के उपायुक्त ने सुशांत गौरव ने बताया कि ग्यारहवीं राष्ट्रीय महिला जूनियर हॉकी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन जिले के एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में किया जा रहा है। शनिवार 23 अक्टूबर से दर्शकों के बीच टिकट का वितरण किया जा रहा है। एक दिन में निःशुल्क 300 टिकटों का वितरण किया जाएगा। इस पर 600 लोग मैच देख सकेंगे। रांची में 12,000 करोड़ का हुआ म्यूचुअल फंड मार्केट। राजधानी रांची में विगत एक साल में निवेश को लेकर लोगों का रुझान म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट की ओर बढ़ा है। बता दें, म्यूचुअल फंड में पिछले माह ही रांची में लगभग 600 करोड़ का कारोबार हुआ। यही हाल स्टॉक मार्केट का है। ऐसे में इस दीपावली में इक्विटी मार्केट में और भी बढ़ोतरी की उम्मीद विशेषज्ञ कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि विगत तीन साल में रांची में म्यूचुअल फंड का कारोबार बढ़कर 12,000 करोड़ तक पहुंच गया है। राजधानी में विगत दो तीन वर्षों में स्टॉक मार्केट को लेकर लोगों का रुझान बढ़ा है। हटिया रेलवे क्रॉसिंग के पास बोरिंग करने वाली गाड़ी में लगी आग। हटिया रेलवे क्रॉसिंग के समीप कटहल कोचा में बोरिंग करने वाली गाड़ी में शनिवार को भीषण आग लग गई। बोरिंग गाड़ी में सिलेंडर रखे हुए थे। बता दें, एक के बाद एक कर सात धमाके हुए। इससे आसपास के लोगों में कुछ क्षण के लिए दहशत कायम हो गया। घटना के कारणों का पता नहीं चल सका है। घटना की सूचना अग्निशमन विभाग को दी गई। दमकल की गाड़ी पहुंची। काफ़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाई जाए बिरसा मुंडा की जयंती। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में राजनीतिक प्रस्ताव पारित किया गया। इसमें जनजातियों के आराध्य देव भगवान बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को राष्ट्रीय पर्व के रूप में देश भर में मनाने का प्रस्ताव दिया गया। बता दें, इस दिन को राष्ट्रीय जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाए। साथ ही अनुसूचित जनजाति समाज का सदस्य देश के किसी भी राज्य में या कहीं भी निवेश करे तो उन्हें राज्य में अनुसूचित जनजाति की मान्यता और आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए।
छात्रवृत्ति फॉर्म भरने की तिथि एक माह बढ़ाए सरकार। लोहरदगा जिले के राजनीतिक कार्यकर्ता लोक कुमार साहू ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ग्यारह एवं बारह के छात्र छात्राओं का छात्रवृत्ति फॉर्म भरने का तिथि एक माह बढ़ाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर तक ही है। इस बार रिजल्ट आने के बाद समय से छात्रों को मार्कशीट नहीं मिला, साथ ही पर्व की छुट्टी भी थी। छात्रों को आय जाति प्रमाण पत्र बनाने में काफ़ी समय लग जा रहा है। छात्रवृत्ति फॉर्म भरने की तिथि अगर नहीं बढ़ाई जाती है तो लोहरदगा में काफ़ी संख्या में छात्र छात्रवृत्ति फॉर्म भरने से वंचित हो जाएंगे। धनबाद पुलिस पर जुआरियों ने किया हमला। धनबाद जिले के चंद्रपुरा के घटियारी पंचायत अंतर्गत गोसाईडीह गांव में वहां के ग्रामीणों ने शुक्रवार की रात पुलिस बल पर हमला कर दिया। पुलिस वाले जान बचाकर भागे। बता दें, चंद्रपुरा की महिला थाना प्रभारी जुआ अड्डा संचालित होने की सूचना के बाद पुलिस बल के साथ वहां गई थी। देखा कि क्लब में पंद्रह से बीस लोग जुआ खेल रहे हैं और आपस में गाली गलौज भी कर रहे हैं। पुलिस वाहन देखते ही वे सभी भागने लगे। वहां पुलिस ने जुआ खेल रहे तीन व्यक्तियों को पकड़ लिया और पूछताछ की जाने लगी। इसी बीच गांव के कई लोग, जिसमें महिलाएं भी शामिल थी, लाठी डंडे से पुलिस को घेर लिया और गाली देने लगे। सरकार गिराने की साजिश रचने वाले तीनों आरोपियों को जमानत। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार गिराने की साजिश रचने के आरोप में गिरफ्तार किए गए तीनों साजिशकर्ताओं को शनिवार को रांची की अदालत से जमानत मिल गई है। एसीबी की विशेष न्यायालय ने तीनों आरोपियों की जमानत पर सुनवाई के बाद उन्हें जमानत दे दी। जानकारी के अनुसार एसीबी की अदालत में समय से चार्जशीट दाखिल नहीं किए जाने का लाभ इन आरोपियों को मिला है। सीसीएल लाल लाडली योजना। सीसीएल की लाल लाडली योजना के तहत इस वर्ष 40 बच्चों, जिसमें 20 लड़का और 20 लड़की का नामांकन होगा। वहीं 70 बच्चों को ऑनलाइन क्लास की सुविधा मिलेगी। कंपनी दसवीं के बाद इस स्कीम से चयनित बच्चों को निःशुल्क आईआईटी की तैयारी कराती है। झारखंड हाई कोर्ट जज। झारखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीश डॉक्टर एस एन पाठक ने कहा है कि लोगों में जागरूकता का अभाव है। कभी प्रशासनिक पदाधिकारी अथवा पुलिस के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप घबराते हैं। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने बच्चों को सही शिक्षा नहीं दे रहे हैं। अपने बच्चों को सही शिक्षा दें ताकि आपके बच्चे समाज व देश के विकास में सहभागी बन सके। उन्होंने कहा कि खूंटी में नक्सलवाद हावी था, वहां के लोग काफ़ी डरे और सहमे रहते थे। जब मैं वहां गया और वहां की स्थिति देखा तो वादा किया कि खूंटी जिला नक्सलवाद के लिए नहीं बल्कि अपनी उपलब्धियों के लिए जाना जाए।
इसी प्रकार गुमला जिले में भी नक्सलवाद है, जल्द ही यहां से भी नक्सलवाद खत्म हो जाएगा। वे गुमला नगर भवन में विधिक सेवा सह सशक्तिकरण शिविर को संबोधित कर रहे थे।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले।
धन्यवाद।
साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।